दोस्तो युक्रेन कई महिनों से इस्रेल पर दबाव डाल रहा है कि इस्रेल अपने state of the art iron dome air defense system को युक्रेन war में रश्या के खिलाफ इस्तिमाल करने के लिए भेजे मगर इस्रेली प्राइमिनिस्टर बेंजमिन नेतन याहु ने कहा कि इस्रेल युक्रेन को iron dome system नहीं देने वाला है क्योंकि उनको चिंता है कि कहीं अगर ये system इरान के हाथों में चला गया तो इरान इसका इस्तिमाल इस्रेली citizens के उपर करेगा नेतन याहु ने सबका ध्यान इस बात पे किया कि इस्रेल एक घनी आबादी वाला देश है इससे पहले जितने भी conflicts हुए हैं उनमें उन्होंने इसी iron dome system की effectiveness की वज़े से अपने citizens को नुकसान पहुचने से बचा पाए हैं अगर ये air defense system युकरेन को देने के चकर में कहीं इरान के पास चले जाए तो इरान इसकी reverse engineering करके ऐसा ही दूसरा system बना लेगा जिससे फिर लाखो इस्रेली रक्षा हीन हो जाएंगे और पूरा इस्रेल खत्रे में आ जाएगा